तो ये ये देखो प्यारे बच्चों, एक क्वेश्चन है, कहता है two object mass A and B, ये ए है, इसका मास ए है और बी वाले का mass M B, attach by the string, और ये पूरा सिस्टम ए एक्सेलेरेशन से अपवर्ड हो रहा है, तो टी वन टी टू की वैल्यू निकालना है। चलो ये एक सिस्टम है और इस सिस्टम में यहाँ एक स्ट्रिंग है और यहाँ एक बॉल अटैच है इससे, ये वाला दूसरा बॉल इससे दूसरी स्ट्रिंग से यहाँ से अटैच है, ऐसे कुछ, ठीक है, समझ लो ना। पूरा गोल नहीं हुआ है, चाहो तो मैं पूरा गोल बना दूंगा, यहाँ से टूल यूज कर लूँगा तो थोड़ा सा ज़्यादा फील आ जाएगा आपको यहाँ से, तो और ये यहाँ ये वाला, ठीक है ना। तो ये दो बॉल है और ऑब्वियसली सिर्फ पूरा सिस्टम अगर एक्सेलरेट हो रहा है, ऊपर जा रहा है, तो चलो इसको पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन ए मान लो, और ये ए है, ध्यान रखना ए ए है ऊपर वाला और ये बी है, ठीक है। और मैं इसको सूडो से कर रहा हूँ, तो सूडो से कर रहा हूँ तो एक ऑब्जर्वर इसी फ्रेम में बैठा है, यहाँ पर मैं उसको बैठा देता हूँ। ये जादूगर है, ये चेयर लगा के यहाँ बैठ गया, तो ये देखेगा सब कुछ और ये स्माइल करेगा। तो यहाँ से तुम देखोगे तो ए पर कितना फोर्स लगाएगा, देखो ए पर इस स्ट्रिंग में जो टेंशन दिया था वो टी वन तो ऊपर लगेगा ही, ए का एफ बी डी बना रहा हूँ, साथ साथ इस ए पर यहाँ टी टू वर्टिकली डाउनवर्ड लगेगा, एक फोर्स अर्थ लगाएगी जिसका नाम होगा एम ए जी, एक ये सूडो लगाएगा जो कि acceleration mass of the body और एक्सेलरेशन ऑफ फ्रेम के अपोजिट होगा। कुल मिला के जो अब देखोगे ये चार फोर्स लगेंगे किस पे, ए वाले स्पीयर पे। तो ये अगर ये वाला स्पीयर इसको कैसे दिखाई देगा भाई, ये उसी फ्रेम में बैठा है बस में, तो इसको तो रेस्ट नज़र आएगा ना। तो ये बोलेगा कि टी वन की जो वैल्यू है वो बराबर होगी M A cap A A plus M mass of the body G और प्लस टी टू, ठीक है ना। तो यहाँ से एम ए अगर कॉमन ले लेते हो यहाँ से, तो ए प्लस जी बच जाता है और प्लस यहाँ से टी टू बच जाता है, that is the T one. तो ये की इक्वेशन मैंने लिख दिया, ठीक है। अब दूसरे का इक्वेशन लिखोगे, दूसरे वाला बॉडी का, इसका, तो इस पे इस पे कहेगा इस बॉडी पे टेंशन टी टू ऊपर लगेगा और यहाँ से एम बी जी नीचे लगेगा और ये एक सूडो लगाएगा एम बी ए। तो कुल मिला के जो नीचे वाला बॉल है उस पर तीन फोर्स लगेगा और इसको ये रेस्ट में नजर आ रहा है, तो T two equal to M B A और प्लस एम बी यहाँ से जी। तो अगर आप देखोगे यहाँ से तुम, तो यहाँ से एम बी यहाँ से कॉमन हो गया और ए प्लस जी के इक्वल हो गया, तो that is the T two. अब टी टू की वैल्यू इसमें रख दोगे टी वन में, तो एक इक्वेशन मुझे ये मिल गया अच्छा खासा। और टी वन को मैं नए तरीके से लिख सकता हूँ M A A plus G और प्लस टी टू को रखूँगा तो M B A plus G, that is अपना टी वन। हमें क्या चाहिए था, रेशियो चाहिए था।
तो <clears throat> ratio के लिए बच्चों डिवाइड कर दो, मतलब T one upon T two की वैल्यू ले लो। तो इसका मतलब यह है कि M A A plus G divide कर दो एम बी यहाँ से ए प्लस जी और डिवाइड कर दो यहाँ से M B A plus G. अब यहाँ से जी प्लस ए कॉमन है तो ए जो ब्रैकेट में फाइनली जो सोल्यूशन बन जाएगा वो M A plus M B divided by M B, this is the result. और इस हिसाब से अगर तुम देखोगे तो अपना ए ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है ना। Thank you.